हेलो गईज विलकम बैक अगें टो आवर यूटूब चैनल एंड्रोइड एंस और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ शौमी मीपैट 5 के बारे में जो की मीपैट 4 का सक्सेसर होने वाला है दोस्तों शौमी मीपैट 5 में आपको दो वरियंट देखनी को मिलेगा जो कि मीपैट 5 और मीपैट 5 प्रो इन दोनों ही वरियंट के स्पेस्फिकेशन में आपको जादा डिफ्रेंस नहीं देखनी को मिलेगा मीपैट 5 में आपको मीडेक का डैमेंसिटी वाला प्रोसेसर देखनी को मिल यह जो है मेंन डिफ्रेंस होगा बांकी कुछ लगबग मैं आपको सिमलर ही देखनी को मिल जाएगा मीपैड 5 & 5 Pro में तो यहां पे मीपैड 5 के रिगारिंग काफी सारे स्पेश्फिकेशन जो हमें पता चल चुका है दोस्तों तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बत देखनी को मिलने वाला है मीपैड 5 में यहां पर आपको 11-inch का QHD Plus IPS LCD वाला डिस पर देखनी को मिलेगा और यहां पर आपको 120Hz का रिफ्रेसर देखनी को मिलने वाला है और लिग के तुरू यह भी पता चला है दोस्तों कि इसका जो प्रो वर्जन होगा वहां पर आपको 144Hz क देखनी को मिल सकते हैं साथी जो fingerprint sensor वह आपको side mount में देखनी को मिल जाएगा मीपैड 5 में अब बात करतें मीपैड 5 के camera के बार में तो rear side से आपको dual rear camera देखनी को मिलेगा जो main camera वह आपको 13MP का मिलेगा और 5MP का आपको depth sensor lens देखनी को मिल जाएगा जो camera के design है मीपैड 5 का व में तो इस पैड में आपको मीडेटेक का Dimensity 1200 वाला chipset देखनी को मिलेगा with octa core 3 GHz के processor के साथ और जो GPU वह आपको Mali G77 MC9 का देखनी को मिल जाएगा साथी मीपैड 5 में आपको Android 11 जो what of the box देखनी को मिलेगा with MIUI 12 के साथ RAM औरोवेंड की बात करें तो यहाँ पे आपको 4GB का single RAM Venom देखनी को मिलेगा साथ ही आप आपको 64GB और 128GB वाला इंट जोडियन देखनी को मिल जाएगा तो इस पैड में आप जब PUBG वगड़े खेलोगे तो आपको कोई भी दिकत नहीं देखनी को मिलेगा क्यूंकि यहाँ पर जो प्रोसेसर वह काफी powerful देखनी को मिल जाएगा म अब बात करते हैं मीपैड 5 के बैटरी के बारें दोस्तो तो यहाँ पर आपको काफी एचा बैटरी बेकप भी देखनी को मिल जाएगा और साथ ही आप आपको फास जाएंग का सपोर्ट भी देखनी को मिल जाएगा और साथ ही आप आपको 33W का सपोर्ट भी देखनी को मिल तो आप देख सकते हो जो प्राइस वो काफी कम है दोस्तों अभी इसका जो प्राइस वो कन्फर्म ने हुआ है आगे चलके जैसे ही कन्फर्म होता है तो मैं आप लोग सा जर्षयर करूँगा अब बात करते हैं लॉंच डेट के बाएं दोस्तों तो लीक के थू पता चला है मीपैड 5 के डिगार्डिंग तो मैं आप लोग सा जर्षयर करूँगा और यह पैड जो इस टाम हो सकते हैं कि इंडिन मार्केट में भी लॉँँच हो जाया है क्योंकि काफी दिनों से जो मीपैड में ँट लॉँँच नहीं होता है हमेり सा जो है भो चैना मार्केट में ही इस टाइम यह चांसे है दोस्तों कि यह जो pad है me pad 5 वो इंडिन मार्केट में भी launch हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पे काफी सारे pubsy player है जो की pad में खेलना पसंद करते हैं तो हो सकता है यहाँ पे आपको me pad 5 जो है वो इंडिन मार्केट में देखने को मिल जाए अब आप लोग मुझे comment करके बते हैं क्या आप इस पैड को लेके excited है क्या आप me pad 5 जो है वो इंडिन मार्केट में पर्चेस करना पसंद करोगे या फिर आप Apple का iPad लेना पसंद करोगे comment करके मुझे ज़रूर बते हैगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आसा करता हूँ कि आप लोग को यह वीडियो पसंद आ होगा वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो के लाइक कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सिस्क्राइब कर दीजिएगा अगर आपका कोई भी सावाल इसे हो तो प्लीज आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं फिर मैं मिल थैंक नियू और एकशाइटिंग उडिक साथ तब तक के लिए जाहंद वंदे मातराम थैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो